हलो गाईज आप सभी का स्वागत है हमारे ओनलान वेप्टूटर चैनल पे मैं हूँ संजय हम जो कोर्स कंटिनू कर रहे हैं वो है लारावल 8 फ्रेम और इस कोर्स का यह पार्ट नमर 10 वीडियो है इस वीडियो सेशन में काईज हम डिसकस करेंगे अबाउट लेयाउट क्रिय नहीं किया है फटाफर चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाले वीडियो की लेटिस्ट अपडेट आपको मिलती रहे लास्ट वीडियो सेशन में गाईज हमने देखा था अबाउट ब्ली टैंपलेट इंजिन के बारे में जहाँ पर हमने इसके बेसिक्स को देखा था इसके फ्लो को समझा था डैरेक्टिव को यूज किया था और यह .php फाइल से क्या दिफ्रेंस होते हैं हमारे ब्लेट टैंपलेट में यह भी हमने समझा था इस वीडियो सेशन में हम पैरेंट लियाउट जैसे कॉंसेप्ट की बारे में डिस्कस करने वाले हैं सब्स हमएक वैबसाइट बनाने वाले हैं उस वैबसाइट में कुस हमारे पास pages होंगे लाइक about us, contact us, products, services तो जहां तक वैबसाइट ये बात होती है वहां पर हमारे पास कुछ common से areas होते हैं like header, footer, sidebar और menus ये सारे एसे sections हैं जो कि लगबग हर pages पे common होते हैं बजाए कि हम हर page पर उनकी coding करें हम एक लियाउट, means एक लियाउट, एक parent layout create करना चाते हैं उस parent layout को हम हर pages पर use करेंगे और common section को reuse करेंगे चलिए देखते हैं हम कैसे parent layout create करें अपने Laravel में So back to editor, So यहाँ पर web.php मैंने डो route create किया हुआ है called about us and contact us इनके कुछ methods हैं, वो methods हमने define किया हुआ अपने site controller में So back to controller यहाँ पर controller file site.php में आप देख सकते हैं हमारे पास public function about us method है and public function contact us method है यह दोनों method अपने view files को call कर रही है So सबसे पहले हम इन view files को create करेंगे So मैं जाओंगा resources folder के अंदर, views folder के अंदर और हम जो file create करने वाले हैं called aboutus.play.php इसी तरीके से contact us page के लिए जो हमने layout create करना है वो होगा contact-us.play.php So test करने के लिए अगर मैं इसके static message को copy कर लो This is for about us, copy and paste This is for contact us method, so copy and paste So मैं जाओंगा browser पर और browser पर जाने के बाद ये दोनों route हम open करने वाले हैं So यहाँ पर मैं type करूँगा about us और यह रहा हमारा about us page का content इसी तरीके से मैं type करूँँगा अपना contact us page का और यह रहा हमारा contact us page का content So in pages पे हमारे पास फिलाल कोई भी sections नहीं है कोई भी content नहीं है अब हमें एक parent layout create करने वाले है So back to editor So parent layout या किसी भी तरीके की layout template files हम अपने resources और views के अंदर create करते हैं So इस views के अंदर मैं एक फोल्डर create करूँगा with the name of layouts इस फोल्डर के अंदर हम एक parent layout file create करने वाले है So app.blade.php इसी layout के अंदर जो भी sections हम define करेंगे उन्हें हम किसी भी blade template engines के अंदर use कर सकते हैं So मैं इसके अंदर सबसे पहले एक HTML tag create करूँगा Simple सा basic HTML इसके अंदर हम head tag define करने वाले हैं साथ ही साथ इसके अंदर हमारे पास एक body tag होगा इस head tag के अंदर हमारे पास एक title tag होगा title के अंदर fill हाल के लिए मैं कहूँ parent layout और इसके body area के अंदर अगर हमारे पास कोई static सा message है let's say welcome to parent layout मैं इसे save करूँगा अब इस parent layout को हमें अपने view files पे use करना है सबसे पहले मैं जाओंगा aboutus.play.php पे और उस layout को हमें inherit करना है so हम कैसे करेंगे so इसके लिए हमारे पास एक directives है so इस directives के help से हम अपने parent layout को extend कर सकते हैं और उनको use कर सकते हैं so directive is something extends इस directives के अंदर हमें अपने parent layout के folder path को pass करना है so जैसा कि हमने app.play.php file बनाया है और यह layouts folder के अंदर है so हमें पास करना है layouts यह रहा फोल्जर का नाम साथ ही साथ यह रहा हमारा layout का नाम so मैं इसे save करूँगा browser पर जाओंगा about us मैं इसे reload करूँगा so यह है हमारा about us का content साथ ही साथ यह रहा हमारा parent layout का content अगर मैं control यू करूँ to see the source code और right click करके अगर मैं click करूँ view point source तो हम देख सकते हैं यह सारे वो content है जो कि हमने parent layout पर लिखा था साथ ही साथ अगर हम इस parent layout को अगर आपको अंटेक्टर स्पेज पर यूज़ करना चाहते हैं so simply we need to use extends directive so extends folder name अगर हमारे पास कोई भी folder name नहीं है हमारा parent layout सिदा हमारे views folder के अंदर है तो हम सिदा view file को pass करेंगे जैसा की layouts means extends उसके अंदर होगा app but in this case we have a layouts folder so layouts के अंदर हमारा app है मैं इसे save करूँगा contact us पर जाओंगा reload करूँगा और हमने successfully parent layout को अपने contact us page पर inherit कर लिया है so हम यह देख सकते हैं कि हमने जो inherit किया है तो यहाँ पस हमारे पस जो title है वो static title है क्योंकि हमने इसे अपने parent layout में पास किया है साथ ही साथ यह static content है अब हम अपने parent layout को अपने like pages के recording modify करना चाहते है हम चाहते हैं कि यह जो title है यह जो body content है यह बिल्कुल dynamic हो हमारे pages wise so हम इसे कैसे solve करेंगे मैं जाओंगा टीटर पे app.blade.php सबसे पहले हम इसे dynamic करने वाले है तो dynamic करने के लिए हम कुछ placeholders को define करेंगे यह placeholders directives होंगे so yield yield के अंदर हम एक key pass करेंगे something called title यह title के लिए placeholder होगा साथ ही साथ हमें अपने body content के लिए dynamic placeholder define करना है so मैं यहां use करूँगा section so add the rate section directive इसके अंदर मैं लिखूँगा like content so simply हमने 2 dynamic placeholder create किये हुए अपने app.blade.php में और हम इन directives को means इन keys को अपने view file से modify कर सकते है मैं जाँगा about us plate.php यहां पर मैं सबसे पहले अपने alt directive को extend करूँगा means इस placeholder के जगा अपना dynamic value पास करूँगा so यहां पर होगा हमारा section जो title के लिए की है वो है title और second value में हम title को पास करेंगे so it should be something called about us page next है हमारा dynamic placeholder for the dynamic content equals to content as a key so हम क्या करेंगे एक section की दूसरा define करेंगे इसके अंदर पास करेंगे हमारा content जो की key define किया हुआ है और इस area में हम अपने like html contents को render करने वाले है so इसे लिए हम इसका closing tag भी open करेंगे so it should be something called end section इस section directive के अंदर अपने means like about us page को content को paste करेंगे मैं save करूंगा browser पे जाओंगा यह रहा हमारा about us page इसे reload करूंगा तो यहां पर देख सकते हमारा about us like title render हो चुका है content render नहीं हुआ so I am pressing ctrl u to get the source code और हमारे content वाले means content जो placeholder था वहां कुछ भी नहीं आया so let me check that मैं जाओंगे app.play.php और यहां पर हमारा section directive यहां पर मैं use करूंगा content so करने के लिए so directive यह हम इसलिए use करेंगे क्योंकि यहां पर हमने अपने content को means html content को render कर दिया है बर display करने के लिए हम so directive use करेंगे so मैं save करूंगा browser पे जाओंगा, reload करूंगा और welcome to about us page यह रहा हमारा dynamic content about us के recording as well as dynamic title about us page के recording इसी तरीके से अगर मैं इस app.play.php के dynamic placeholders को अगर मैं replace करूं अपने contactus layout के साथ तो यहां पर होगा हमारा section directive title और यहां पर होगा हमारा contactus page साथ ही साथ हमारे पास content के लिए second directive है so it should be content और हम use करेंगे end section और यह मैं content को copy करूंगा cut करूंगा paste करूंगा browser पे जाओंगा same layout हम अब about us के लिए यूज़ करें साथ ही साथ contactus page के लिए यूज़ कर रहे है so यह है guys हम parent layout कैसे create करें अपने different different play templates के साथ कैसे use करें साथ ही साथ हम इनके dynamic placeholders को हम अपने layout files कैसे replace करें so in case in some cases if we want to attach some javascript files और some style sheets file कहने का मतलब यह हमारा parent layout है about us page में suppose हमारे पास कुछ different CSS है contactus में हमारे पास कुछ different CSS है so हम कैसे उसे load करेंगे so simply मैं जाओंगा अपने hate tag के अंदर और इसके अंदर हम use करेंगे stack as a directive इसके अंदर मैं type करूँगा key called style मैं save करूँगा अब इस directive को हमें अपने pages wise पे define करने हैं सबसे पहले मैं जाओंगा about us blade.php और हमें यहां पताएंगी हमारे पास different styles है so stack directive को use करने के लिए या उनके अंदर content display करने के लिए हम use करने वाले है post directive so यहां पर होगा end push styles क्योंकि यह वो की है जो कि हमने हाद define किया हुआ so it should be style मैं इसे copy करूंगा अपने about us पे जाओंगा so यह रहा हमारे style और यहां पर मैं कहूं कि suppose कि जो h1 element है उसका जो color हो सबसे पहले हम एक style tag define करेंगे और जो h1 tag है उसका जो color हो it should be blue in color so यह है हमारे style जो कि perfect only for about us blade.php है so इंचीजों को define करने के लिए हमने यूज किया हुआ tag directive और इस की के अंदर content को render करने के लिए हमने यूज किया हुआ post directive so same मैं copy करूंगा contact us page पे जाओंगा मैं इसे define करूंगा और इस ताम इस ताम इस एच वन let's say color equals to red so मैं save करूं browser पे जाओं about us page यहां पर हमारा color render नहीं हुआ press ctrl u and this is because यहां पर हमने h1 को as a class यूज किया हुआ so it is something wrong here so we need to remove dot here because यह हमारा class नहीं बलकि यह एक h1 element है हमारे html का so मैं इसे remove करूंगा browser पे जाओंगा reload करूंगा so हम देख सकते हैं about us का content blue color में है साथ ही साथ contact us page का content red color में है so यह था guys हमारे parent layout को create करने का technique उनके common areas को use करने का technique साथ ही साथ हमने अपने parent layout पे अपने blade templates के according हमने dynamic content को render किया है so for this video session guys thank you for watching and have a great day